Hello and welcome to Radiant Academy. मैं Amol Chepe आप सभी का स्वागत करता हूं Radiant Academy के इस नए Editorial Analysis में। आज हम एडिटोरियल पे जो बात करने वाले हैं वो आया है अभी आए रिजल्ट्स पे, यानी हरियाणा और जम्मू एंड कश्मीर दो स्टेट्स में अभी इलेक्शन के रिजल्ट्स आए तो उस पर एडिटोरियल आया है, तो हम उस पर बात करेंगे। दूसरा एक एडिटोरियल था वो था फिजिक्स में जो नोबेल प्राइज़ मिला है उन पे, लेकिन I thought कि इलेक्शंस पे चर्चा कर लेते, ये इंडिया का मामला है इसलिए। उससे पहले दस नए वर्ड्स देखेंगे आज, एक क्लोज टेस्ट और एक पैराजंबल आपके लिए लाए हम, तो उसके आंसर्स भी आपको देने हैं। ठीक है, let us start with the class today. तो आज का जो पहला वर्ड है हमारे पास वो है डिस्पैरेट। डिस्पैरेट, डिस्पैरेट ये वर्ड है। अब डिस्पैरेट का मतलब होता है अलग अलग, भिन्न, है ना। तो अलग अलग जब होगा कोई तो उसे कहेंगे हम डिस्पैरेट। ठीक है, देखो sentence, the project brought together people from disparate backgrounds to work on a common goal. तो अलग अलग बैकग्राउंड से, भिन्न बैकग्राउंड से लोगों को वो लेके आया था प्रोजेक्ट और वो एक कॉमन गोल पे काम कर रहे थे। तो डिस्पैरेट का मतलब क्या होगा? अलग अलग, है ना। मीनिंग क्या है इसको देखो, इसेंशियली डिफरेंट इन काइंड, अलग अलग तरह के, not allowing comparison की, जिसमें कंपैरिजन की कोई कंपैरिजन हो ही नहीं सकती। ठीक है, एकदम अलग अलग चीजें हैं दो, तो उसे डिस्पैरेट कहेंगे। देखो सिनोनिम्स क्या होंगे इसके, डिसिमिलर, फिर इसका एंटोनिम क्या होगा, सिमिलर। देख लो, है ना, डिसिमिलर, सिमिलर। डिस्टिंक्ट, डिस्टिंक्ट मतलब अपनी ही तरह का एक अलग, that is called distinct. अपनी ही तरह का एक यूनिक होता है एक्चुअली। डिस्टिंक्ट यानी एकदम अलग, सबसे अलग जो होगा वो डिस्टिंक्ट होगा। कॉन्ट्रास्टिंग, कॉन्ट्रास्टिंग यानी विरोधाभासी, जहां पे दो चीजें हैं लेकिन वो एक दूसरे का विरोध कर रही हैं, तो वो अलग अलग चीजें हो गई, तो उसे भी हम क्या कह सकते हैं, डिस्पैरेट कह सकते हैं। ठीक है, एंटोनिम्स क्या होंगे, सिमिलर, जिसके बारे में पहले बात की हमने, अलाइक यानी एक जैसे, या यूनिफॉर्म, सब सेम है तो उसे हम यूनिफॉर्म कहेंगे। डिस्पैरेट समझ गया? फिर डिस्पैरेट का मतलब क्या होता है, अलग अलग। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वर्ड पे। Next word we have is denoise. Denoise, देखो ये नॉइज से डी नॉइज बना है। नॉइज मतलब शोर, ठीक है। नॉइज का दूसरा मतलब होता है डिस्टर्बेंस। <clears throat> जैसे ऐसा हो सकता है कि मैं बात कर रहा हूं और ये माइक अगर अच्छी क्वालिटी का नहीं हो तो आवाज़ में डिस्टर्बेंस आ सकती है, तो उस डिस्टर्बेंस को रिमूव करने के लिए किसी सॉफ्टवेयर का यूज़ करना पड़ेगा, राइट, या फिल्टर का यूज़ करना पड़ेगा यहाँ पे माइक पे। तो वो क्या करेगा, उस नॉइज़ को रिमूव करेगा। नॉइज़ रिमूव करेगा मतलब वो डी नॉइज़ करेगा, यानी <clears throat> किसी भी डिस्टर्बेंस को रिमूव करना और चीज़ों को और क्लियर करना, उसकी क्वालिटी बढ़ाना, उसे कहते हैं डीनॉइज करना। देखो sentence, advanced software was used to denoise the blurry image making it clear.
<clears throat> इमेज अगर ब्लर है हमारे पास तो वो ब्लर इमेज को एक सॉफ्टवेयर यूज़ करके या ऐप यूज़ करके क्या किया जाता है, ब्लर उसका जो वो इमेज ब्लरी होती है तो उसका जो ब्लरनेस होता है वो निकाला जाता है और इमेज को क्लियर किया जाता है, ठीक है। तो क्लियर करना, अपग्रेड करना, उसको अच्छी क्वालिटी का बनाना इज कॉल्ड डीनॉइज। मीनिंग क्या होगा इसका? टू रिमूव नॉइज, यानी शोरगुल निकाल दो, एक मतलब ये होता है उसका, या फिर डिस्टर्बेंस या डिस्टॉर्शंस निकाल दो, या और distortions specially from an image signal और डेटा। सिनोनिम्स क्या होंगे इसके? क्लीन करना उसको, या फिल्टर करना, या क्लैरिफाई करना। एंटोनिम्स क्या होंगे इसके? डिस्टॉर्ट करना। डिस्टॉर्ट मतलब अपनी जगह से हिला देना, यानी अच्छी चीज़ है तो उसको बुरा कर दो। हम लोग डिनॉइज में क्या कर रहे होते हैं, बुरी चीज़ को अच्छा कर रहे होते हैं। एंटोनिम क्या होगा? डिस्टॉर्ट करना मतलब अच्छी चीज़ को बुरा कर देना, करप्ट कर देना उसको। <clears throat> करप्ट का मतलब एक तो व्यक्ति करप्ट हो सकता है, मतलब भ्रष्ट हो सकता है, भ्रष्ट मतलब यानी भ्रष्ट हो सकता है एक। करप्ट का दूसरा मतलब कि फाइल करप्ट हो सकती है ना, यानी अच्छी फाइल है लेकिन खराब हो गई तो करप्ट हो गई फाइल। या डिग्रेड होना, जैसे मैंने कहा अपग्रेड करना मतलब डिनॉइज करना है ना, अपग्रेड करो अच्छी क्वालिटी का करो, डिग्रेड करो मतलब क्वालिटी नीचे कर दो, है ना, खराब कर दो उसको, समझ गया। डिनॉइज का मतलब क्लियर करना, क्वालिटी अच्छी बनाना। Next word we have is cognitive. Cognitive abilities के बारे में आपने ये फ्रेज सुनी होगी, कॉग्निटिव एबिलिटीज, है ना, कॉग्निटिव थिंकिंग। कॉग्निटिव का मतलब होता है मेंटल, दिमाग से, ठीक है, जो दिमाग से की जाती हो चीज, मेंटल एबिलिटी जहां लगती हो उसे कॉग्निटिव कहते हैं। कॉग्निटिव स्किल्स मतलब मेंटल स्किल्स, ठीक है। देखो कॉग्निटिव का sentence, cognitive development in children is critical during the early years. बच्चों में शुरुआती कुछ सालों में ही कॉग्निटिव डेवलपमेंट बहुत ज़रूरी है, यानी उनकी मेंटल डेवलपमेंट अच्छी होना is very important, is necessary, ठीक है। देखो इसका meaning, relating to mental processes, दिमाग कैसा चलता है उसको पे होती है कॉग्निटिव स्किल्स, है ना। Mental processes such as awareness, perception, reasoning and judgement, इन सारी चीज़ों को, जो भी काम हम दिमाग से करते हैं वो सारे स्किल्स को हम कॉग्निटिव स्किल्स कहते हैं, ठीक। सिनोनिम्स क्या होंगे इसके? मेंटल या इंटेलेक्चुअल या सेरेब्रल, तीनों चीजें are related to your brain. Antonyms क्या होंगे इसके? मेंटल, मेंटली आप सोच सकते हो या फिर कैसे सोच सकते हो, दिल से, इमोशनल, है ना, या इंस्टिंक्टिव, अचानक तुमको लगा इसलिए कर दिया, कोई बहुत ज़्यादा लॉजिक यूज नहीं किया, बस कोई चीज़ करनी थी इसलिए कर दी, ठीक है। या फिर इररैशनल, जहाँ पे रैशनल मतलब लॉजिकल, इररैशनल मतलब इलॉजिकल, वहाँ पे कोई दिमागी यूज नहीं किया, ठीक है, तो बिना दिमाग यूज किए कुछ भी कर डालना, दैट इज कॉल्ड इररैशनल। समझ गए? तो कॉग्निटिव का मतलब क्लियर हो गया। कॉग्निटिव मतलब क्या? मेंटल, है ना, दिमाग से होने वाली चीज।
<clears throat> दिमाग से होने वाला कोई भी काम। Next word we have is ubiquity. Ubiquity basically ये नाउन फॉर्म है यूबिक्विटस का, है ना। अगर इसको यूबिक्विटस को ओ यू एस लग गया, यानी वाई निकाल के ओ यू एस लग गया, तो ये बन जाएगा उसका एडजेक्टिव फॉर्म, ठीक है। वाई रहने दो तो नाउन फॉर्म बन गया। यूबिक्विटस का मतलब होता है सर्वव्यापी, यानी ऐसी कोई चीज जो हर जगह पे प्रेजेंट है। कौन सी चीज है हर जगह पे प्रेजेंट? एयर यूबिक्विटस है, है ना। गॉड यूबिक्विटस है, हर जगह पे है, भगवान हर जगह है, राइट। दूसरा आपके मोबाइल फोन्स हर जगह है। तो यूबिक्विटस का मतलब कोई भी ऐसी चीज जो हर जगह आपको मिल जाएगी, दैट इज यूबिक्विटस। और किसी चीज का हर जगह पे होना तो वो नाउन हो गया। किसी भी चीज का हर जगह पे होना उसे यूबिक्विटी कहेंगे फिर हम, ठीक है। देखो सेंटेंस, the ubiquity of smart smartphones, यानी स्मार्टफोन्स का हर जगह पे होना, has transformed the way we communicate. पहले हम अलग तरीके से, अलग तरीके थे हमारे कम्युनिकेशन के, वो अभी तरीके बदल चुके हैं। अब हमारे कम्युनिकेशन के तरीके बदल चुके हैं। क्यों? क्योंकि स्मार्टफोन्स यूबिक्विटस हो गए, या फिर यूबिक्विटी है स्मार्टफोन्स की, इसलिए। समझ गया? तो ubiquity noun form of ubiquitous and ubiquitous या यूबिक्विटी दोनों मीन्स हर जगह पे होना। देखो उसका meaning, the state of being everywhere at the same time, omnipresence, ये दूसरा वर्ड है उसका। गॉड इज ओमनीप्रेजेंट कहते हैं। ओमनीप्रेजेंट यानी हर जगह पे मौजूद है, है ना, ओमनीप्रेजेंट। सिनोनिम्स क्या होंगे इसके? परवेजिवनेस यानी इट इज एवरीवेयर, ओमनीप्रेजेंस वो एक वर्ड है, या फिर प्रिवेलेंस। प्रिवेलेंस, ये सारे नाउन फॉर्म हो गए, है ना। प्रिवेलेंस का मतलब कोई एक चीज किसी समय पे किसी जगह पे होना, मतलब उसे कहते हैं प्रिवेलेंस, ठीक। एंटोनिम्स क्या होंगे? चीज नहीं होना, कोई चीज बहुत कम नंबर्स में या कम क्वांटिटी में होना, तो वो कैसी होगी? रेयर होगी, तो उसका नाउन फॉर्म होगा रेयरिटी। या स्कार्स होगी, स्कार्स मतलब भी बहुत ही कम होना, तो उसका नाउन फॉर्म होगा स्कारसिटी। समझ गए? तो रेयरिटी या स्कारसिटी यानी बहुत ही कम क्वांटिटी या नंबर्स में कोई चीज होना, वो हो गया स्कारसिटी। अदरवाइज यूबिक्विटी का मतलब प्रेजेंट एवरीवेयर, और ओमनी प्रेजेंट का भी वही मतलब है। ओमनी प्रेजेंट मतलब प्रेजेंट एवरीवेयर, हर जगह पे है। <clears throat> चले नेक्स्ट वर्ड पे। Next word is sting. Sting ये वर्ब है। स्टिंग मतलब स्टिंग हुआ, चुभा, कुछ चुभना, उसे कहते हैं स्टिंग। स्टिंग का एक नाउन फॉर्म ही होता है। आपने सुना होगा न्यूज़ चैनल ने उस बिजनेसमैन के यहाँ स्टिंग किया, स्टिंग ऑपरेशन किया। स्टिंग करना या स्टिंग ऑपरेशन करना मतलब छुप के कैमरा लगा के रिकॉर्ड करना और उसे पकड़ना किसी गलत काम में, उसे कहते हैं स्टिंग, ठीक है। तो ये नाउन फॉर्म हो गया उसका, ये अलग मीनिंग वाला है। लेकिन हम जो आज स्टिंग देख रहे हैं वो उसका मतलब है चुभना, है ना, किसी चीज का चुभना यानी स्टिंग होना, ठीक। द बी स्टिंग्स, बी, बी होती है ना, बी, हनी बी आपकी मधुमक्खी, तो वो मधुमक्खी कैसे चुभता है ना उसका कांटा, मधुमक्खी में कांटा लगना इज कॉल्ड स्टिंग। देखो सेंटेंस स्टिंग का, the athlete felt sting of losing after coming so close to victory. वो जो एथलीट था वो जीतने ही वाला था, पर जीतते जीतते वो हार गया, तब उसे वो स्टिंग हुआ, यानी उसे वो दर्द हुआ, चुभा उसको वो, है ना, चुभा यानी प्रैक्टिकली कुछ चुभा गया कि नहीं, तो वो चुभने जैसा दर्द हुआ है ना, it hurt him that he could not win. <clears throat> जैसे ओडीआई वर्ल्ड कप के फाइनल में इंडिया को हुआ था, ऐसा लग रहा था जीत जाएंगे, लेकिन ओडीआई वर्ल्ड कप का फाइनल हम लोग हार गए, भले ही बाद में T twenty cricket world cup हम लोग जीत गए थे। ठीक है, मीनिंग क्या होगा देखो, a sharp often temporary pain, किसी जगह चुभना और उससे हुआ हुआ दर्द, एन इमोशनल हर्ट जो इस केस में हुआ है, दर्द होना इमोशनल, और an operation design to catch criminals. है, तो ये ऑपरेशन के बारे में मैंने अभी आपको बताया, तो स्टिंग ऑपरेशन कहते हैं उसको, वो अलग हो गया, लेकिन मतलब क्या है इसका, चुभना या चुभना, चुभने की वजह से कुछ तो भी दर्द होना, that is sting. Prick, prick मतलब ब्लड सैंपल लेने के लिए जो आपकी क्या बोलते हैं स्किन पे ऐसा चुभाया जाता है ना सुई, that is called prick, to prick something, है ना। हर्ट यानी दर्द, पेन ये भी पता है आपको, दर्द। एंटोनिम्स क्या होंगे इसके? कंफर्ट, कोई दर्द नहीं है, मस्त लाइफ चल रही है, सब चंगा सी। सूद, एकदम शांत, क्लियर, या ईज, सब रिलैक्स्ड है। ठीक है, क्लियर हो गया। स्टिंग का मतलब क्या, चुभना या दर्द होना। चले नेक्स्ट वर्ड पे, next word is reconcile. Reconcile का मतलब होता है सारा सारी जो चीज़ें हैं उसे, वो सिस्टम गड़बड़ा गई थी तो उसको सॉर्ट आउट कर लेना, है ना, किसी चीज़ को सॉर्ट आउट कर लेना, उसे कहते हैं हम लोग रिकनसाइल करना। तो देखो रिकनसाइल का sentence, the two friends managed to reconcile after their disagreement. पहले दो दोस्तों में क्या था, डिसएग्रीमेंट था, बाद में उन दोनों ने मैटर सॉर्ट आउट कर लिया, मतलब क्या कर लिया उन्होंने, रिकनसाइल कर दिया। ठीक है, तो रिकनसाइल करना है ना, मैटर सॉर्ट आउट करके वापस अपनी सही स्थिति में आ जाना। क्या होगा मीनिंग इसका, to restore friendly relations between और to make two things consistent और कंपैटिबल, है ना, दो चीज़ों के बीच में री, वो रिलेशंस अच्छे करना या दो चीज़ों को कंपैटिबल करना, एग्रीएबल करना, that is that is reconcile. Synonym क्या होंगे इसके, सेटल कर देना मैटर को, या रिजॉल्व कर देना, या हार्मोनाइज कर देना। हार्मोनी मतलब, हार्मनी से हार्मोनाइज बना है, हार्मनी मतलब सब एक जैसे होना, दैट इज हार्मनी, है ना। कहीं पे कुछ लड़ाई झगड़ा नहीं है तो आप में हार्मनी है, है ना, तो बिना लड़ाई झगड़े वाली सिस्टम को कहते हैं हार्मनी, उसी से वर्ड बना है हार्मोनाइज। ठीक, एंटोनिम्स क्या होंगे इसके, सेपरेट हो जाना, है ना, अलग अलग, या फिर डिस्प्यूट होना, झगड़े होना, या एलियनेट होना। एलियनेट का मतलब भी हमने देखा है, एलियनेशन ये वर्ड देखा था हमने। एलियनेट करना मतलब किसी को ऐसा अलग थलग कर देना, एकदम दूर कर देना सिस्टम से, है ना, एकदम निकाल देना सिस्टम से बाहर, अलग कर दिया, दैट इज एलियनेट कर दिया किसी को, समझ गए। तो रिकंसाइल का मतलब क्या, मैटर सॉर्ट आउट करना और वापस चीजें जगह पे लाना। चलो next word we have is bouts. Bouts basically short duration of time को कहा जाता है, थोड़े थोड़े ड्यूरेशन के टाइम को कहते हैं हम बाउट्स। अगर आपने बॉक्सिंग मैचेस देखी होंगी तो उसमें बाउट्स होते हैं, यानी छोटे छोटे ड्यूरेशन ऑफ टाइम होते हैं जिसमें बॉक्सिंग करनी पड़ती है। कंटिन्यूअस बॉक्सिंग की मैच नहीं चलती, छोटे छोटे ड्यूरेशन के लिए होती है। तो हर एक ड्यूरेशन को बाउट कहा जाता है, और ऐसे बहुत सारे अगर ड्यूरेशंस होंगे समय के, उसे बाउट्स कहेंगे, ठीक है। देखो, he suffered from frequent bouts of severe migraines, उसे ऐसे थोड़े थोड़े समय के झटके आए माइग्रेन्स के, थोड़े थोड़े समय के, इसे कहते हैं बाउट्स, ठीक है। मीनिंग देखो, meaning short periods of intense activity और इलनेस। एक तो कोई भी एक्टिविटी में थोड़े थोड़े समय के लिए अगर कुछ हो रहा होगा लेकिन उसकी इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा होगी तो उसे बाउट्स कहेंगे। बॉक्सिंग मैच में आप देखो, थोड़े से समय में क्या होता है, फुल ताकत से मुक्केबाजी होती है, राइट। तो इंटेंस एक्टिविटी होती है थोड़े से समय के लिए, फिर रुक जाती है, फिर ब्रेक लेते हैं दोनों बॉक्सर्स, फिर ब्रेक के बाद फिर से आते हैं, फिर से एक्टिविटी होती है, राइट। तो उसे इसलिए उसे बाउट्स कहते हैं, ठीक है। तो short period of intense activity that is bout. Synonyms क्या होंगे इसके? स्पेल्स, छोटे छोटे स्पेल्स, जैसे हमारे यहाँ बारिश में होते हैं स्पेल्स। स्पेल्स मतलब एक ड्यूरेशन को कहते हैं हम लोग स्पेल। जैसे पहले एक वेट स्पेल होता है, यानी बारिश के दिन होते हैं, फिर कुछ दिन बारिश नहीं होती, ड्राई स्पेल होता है, फिर वेट स्पेल होता है बारिश के दिन, फिर कुछ दिन बारिश नहीं होती, ड्राई स्पेल। तो वो हमारे यहाँ पे ऐसे स्पेल्स होते हैं। स्पेल्स मतलब कुछ ड्यूरेशन, या फीट्स आना, है ना, फिट्स आए बोलते हैं ना हम लोग, फिट्स, थोड़े थोड़े ड्यूरेशन, या एपिसोड्स यानी कुछ ड्यूरेशन के। एंटोनिम्स क्या होंगे इसके? एक साथ शुरू है सब, कोई ड्यूरेशन नहीं, कुछ नहीं, ब्रेक नहीं होगा बीच में, कंटिन्यूअस, या परमानेंस, या परमानेंट से परमानेंस आया है उसका, ठीक है, हमेशा के लिए कंटिन्यूअस। तो बाउट्स का मतलब समझ गया फिर, छोटे छोटे ड्यूरेशन के लिए होने वाली activity. Next word we have is forfeit. Forfeit करना ये वर्ब है, फोरफीट कर देना। फोरफीट करना मतलब आप मैच खेल रहे हो, ऐसा लगता है आपको मैच खेलते वक्त कि अंपायर आपके साथ नाइंसाफ़ी कर रहा है। उस समय पे आप सोचते हो एज अ कैप्टन, आप अपनी टीम से कहते हो कि मुझे ये मैच नहीं खेलने की अभी, ये गलती कर रहे हैं, यानी ये गलत खेल रहे हैं हमारे साथ, तो हम इस मैच को छोड़ देंगे। तो ऐसे छोड़ देने को कहते हैं फोरफिट कर देना, है ना। किसी चीज़ को छोड़ देना, नहीं खेलेंगे, ऐसा प्रोटेस्ट बोलो, लेकिन नहीं खेलेंगे या कुछ काम नहीं करेंगे, उसे छोड़ देना करते करते, उसे कहते हैं फोरफिट करना, ठीक है। देखो sentence, the team had to forfeit the match due to their lack of players. अब इस केस में क्या हुआ, टीम को मैच फोरफिट करनी पड़ी, छोड़ देनी पड़ी, क्योंकि उनके पास प्लेयर्स की संख्या कम थी, यानी जितने प्लेयर्स चाहिए थे उतने नहीं थे, तो अलाउ नहीं कर किया उनको खेलने के लिए, तो उनको मैच छोड़ देनी पड़ी, दे देनी पड़ी, है ना। मीनिंग क्या हो, to lose or give up something as a penalty for wrong doing or neglect. किसी चीज़ की वजह से आपको चीज़ दे देनी पड़ रही है, छोड़ देनी पड़ रही है, तो उसे कहेंगे हम लोग फोरफिट कर देना। सिनोनिम क्या होंगे इसके? सरेंडर करना, रिलिंक्विश करना। देखो रिलिंक्विश करने का मतलब होता है त्याग देना, तो यहाँ पे आप त्याग नहीं रहे हो, आपकी गलती की वजह से आपको छोड़ना पड़ रहा है, ठीक है। तो वो रिलिंक्विश सिर्फ मतलब इतना ही है कि दे देना है, ठीक है, लेकिन रिलिंक्विश में त्यागना होता है, वो अलग चीज़ है। सरेंडर में छोड़ देना होता है, वो भी अलग चीज़ है। सबमिट करना होता है सरेंडर में, वो भी अलग होता है। गिव अप करना is very similar to forfeit, ये एक हो सकता है, यानी क्लोजेस्ट सिनोनिम। बाकी भी सिनोनिम्स है लेकिन एग्जैक्ट मीनिंग वाले नहीं है। एंटोनिम्स क्या होंगे इसके? देना नहीं है अभी, अपने पास रखना है, पकड़े रहना, छोड़ना मत, मतलब क्या, रिटेन करना, कीप करना या गेन करना, है ना, तो भी अपने पास मिला लेना। समझ गया फिर मतलब फोरफिट का मतलब क्या है, लूज कर देना, छोड़ देना, दे देना। चलिए नेक्स्ट वर्ड पे, next word we have is saddled. Saddle, saddle, वैसे सैडल अगर सिर्फ सैडल होता था तो वो घोड़े की जो पीठ पे डालते हैं ना, जिस पे लोग बैठते हैं, उसे सैडल कहते हैं, ये नाउन हो गया। सैडल्ड मतलब गधे की पीठ पे जो बोझा डाला जाता है, जो बर्डन होता है, जिसे बोझा कहते हैं, वो डालना, किसी पे बोझा डालना, उसको सैडल्ड कहते हैं फिर, है ना। गधे की पीठ पे भी सैडल डाली जाती है, लेकिन उसमें बोझा होता है बहुत सारा, तो ऐसा करना, बोझा डालना किसी पे, वो कहते हैं सैडल्ड, ठीक है। वेट डालना किसी के पे, बर्डन कर देना किसी को, दैट इज सैडल्ड। देखो sentence, the new manager was saddled with enormous responsibility. एक नया मैनेजर आया, उस पर अचानक बोझ दे दिया बहुत सारा जिम्मेदारी का, रिस्पॉन्सिबिलिटी का बर्डन आ गया उस पर, सैडल कर दिया गया उसको। देखो मीनिंग इसका, बर्डन्ड विथ समथिंग डिफिकल्ट और अनप्लीजेंट, जो अच्छा ना लगे ऐसी चीज़ों का बर्डन दे देना। सिनोनिम्स क्या होंगे इसके? बर्डन कर देना, ये देखा हमने। लोडेड, ये भी होगा, या इनकम्बर्ड, इनकम्बर्ड मतलब फिर से बोझा डाल देना बहुत सारा। एंटोनिम्स क्या होंगे इसके? फ्री कर देना।
जाओ, जा, जी ले अपनी जिंदगी वाला, जा। अनबर्डन करना या रिलीव कर देना, किसी बर्डन से मुक्ति दे देना, है ना, समझ गए, क्लियर। फिर सैडल्ड मतलब, सैडल्ड का मतलब क्या होगा? बोझा देना, किसी को बर्डन कर देना, ठीक है, ये वर्ब है सैडल्ड, ठीक है। और सिर्फ सैडल आता तो सैडल मतलब वो बैठने की जगह घोड़े की पीठ पे जो होती है जिस पे लोग बैठते हैं उसे सैडल कहते हैं, ठीक है। Next and the last word I hope today is upending या अपेंड। अपेंड करना या फिर वर्ब फॉर्म में उसका अपेंडिंग। अपेंडिंग या अपेंड करने का मतलब है पूरा ऊपर का नीचे कर देना, ऐसा उल्टा कर देना, that is called to append, है ना, एकदम उल्टा कर दिया। देखो sentence, you can append the bucket to use it as a tool. Tool नहीं, स्टूल होना चाहिए वहां पे, है ना। आप बकेट को अपेंड कर सकते हो, मतलब एंड को अप कर देना, बस ऐसा समझ लो। एंड जो होता है ना उसका, उसको अप कर देना इज कॉल्ड अपेंड। तो आपने बकेट को ऐसा उल्टा करके क्या कर सकते हो, उसका स्टूल बना सकते हो, बैठ सकते हो उस पर, बराबर है, लेकिन ऐसा मत करना, ठीक है, समझ गए। तो अपेंड करना मतलब किसी चीज़ को पूरा ऊपर का नीचे कर देना। देखो meaning, turning something upside down, और याद रखने के लिए बहुत सिंपल है, एंड को अप कर देना इज कॉल्ड अपेंड, ठीक है। और drastically changing the situation, situation एकदम से बदल देना, है ना, एकदम से समय बदल गया, जज्बात बदल गए, वो वाली चीज़ हो जाना, ठीक है। सिनोनिम्स क्या होंगे इसके? ओवर टर्निंग यानी ऊपर का नीचे कर देना, डिसरप्ट करना या कैप्साइजिंग, है ना, पूरा सब चीज़ों को पूरा पलट देना, that is called capsize. Capsize होता है ना, बोट कैप्साइज हो सकती है, बोट पानी में चल रही है एकदम से उलट गई, डूब गई, तो कैप्साइज हो गई बोट, ऐसे कहेंगे हम लोग। एंटोनिम्स क्या होंगे इसके? स्टेबिलाईज करना, यानी कुछ हिलना डुलना कुछ नहीं होगा, स्टेबल है, स्टेडी है या मेंटेन की हुई चीज़ है जो खराब नहीं हो रही, इधर उधर नहीं हो रही कुछ भी, समझ गया। फिर अपेंडिंग का मतलब या अपेंड करना, ठीक है। चलो अब चलेंगे अपने क्लोज टेस्ट पे। तो इन्हीं दस वर्ड्स के बेसिस पे आपके लिए क्लोज टेस्ट है। यहाँ पे आ, एक गलती थोड़ी सी मेरे से हो गई है, लेकिन आप उसे करेक्ट करना। मैंने क्या किया, ऑप्शंस चेंज करना भूल गया हूँ मैं यहाँ के, तो ये कल के ही ऑप्शंस यहाँ पे है, लेकिन आपको ऑप्शंस कौन से यूज़ करने हैं, ये जो दस वर्ड्स हमने देखे, क्लोज टेस्ट नहीं है, है ना, cloze test I hope yes the cloze test is new. Options बदलना भूल गया, वो पिछले दस वर्ड्स जो अभी बताए वो ऑप्शंस पे ले लेना, उसका स्क्रीनशॉट ले लो, ले लिया स्क्रीनशॉट, चलो एक्सेलेंट। तो ऑप्शंस पे ध्यान देना ज़रा, मैंने जो दस वर्ड्स बताए उनको ऑप्शन में लेना है। चलो let us now move on to the editorial. जैसे मैंने कहा एडिटोरियल अभी जो जम्मू कश्मीर और हरियाणा में इलेक्शन के रिजल्ट्स आए उस पर है, तो पहला पार्ट अभी आप पढ़ लो, फिर हम इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है, गो थ्रू इट।
चलो डन, पढ़ लिया, गुड। क्या है अभी? फ्लिपिंग स्क्रिप्ट्स ना, स्क्रिप्ट्स को फ्लिप कर दिया। फ्लिप करना मतलब क्या? पलट देना। मैंने स्क्रिप्ट लिखी थी उल्टी पड़ गई, ऐसा कुछ हुआ है। क्या हुआ है देखेंगे। On the Haryana and Jammu Kashmir election results, Haryana और जम्मू कश्मीर के इलेक्शन के रिजल्ट पे है। Contrary to pollsters prediction, contrary to pollsters prediction, pollsters कौन होते हैं? पोलस्टर्स वो लोग होते हैं, पोलस्टर्स मतलब ऐसे लोग जो जब पोलिंग होती है, मतलब जो वोटिंग होती है, तो उसके रिजल्ट से पहले ये अंदेशा लगाते हैं, ये अंदाज़ा लगाते हैं कि रिजल्ट क्या आएगा, है ना, लोगों का मत कौन से साइड जाने की, कौन से साइड जा सकता है, ये बताने वाले लोग, उन्हें पोलस्टर्स कहते हैं, है ना, जो एग्जिट पोल्स वगैरह बताते हैं वो। तो उन्होंने जो प्रेडिक्शन किया था उसको कॉन्ट्ररी हो गया। कॉन्ट्ररी मतलब उसका उल्टा हो गया। क्या हुआ उसका उल्टा? The Bharatiya Janata Party BJP has managed to retain power in Haryana by increasing its seats from 40 to 48 and vote share from 36.5% to 39.9%, securing third consecutive term. तो पोलस्टर्स ने क्या प्रेडिक्ट किया था इलेक्शन के रिजल्ट्स के पहले दिन या दो दिन पहले एग्जिट पोल्स आए थे, सबने एग्जिट पोल्स में ये कहा था कि बीजेपी के हाथ से हरियाणा की सत्ता जाएगी और वहाँ पे कांग्रेस सत्ता में आएगी और बड़े नंबर्स में आएगी, ऐसा अंदेशा पोलस्टर्स को था। लेकिन प्रेडिक्शंस पूरे उल्टे हो गए और क्या हुआ, भारतीय जनता पार्टी ने मैनेज किया, सिर्फ मैनेज नहीं किया, यानी पहले तो उनके पास कम सीट्स थी, 40 ही सीट्स थी, क्योंकि हरियाणा में मेजॉरिटी का आंकड़ा 45 सीट्स का है, तो 45 का आंकड़ा तोड़ते हुए एडिशनल 3 सीट्स और मिली, यानी 40 का 48 सीट्स पे रिजल्ट उनको मिला है। तो जो पोलस्टर्स ने प्रेडिक्ट किया था एकदम उसका उल्टा हो गया। The Congress vote share also accrued a whopping 11 points. Accrued का मतलब होता है इंक्रीज होना, बढ़ना, ग्रो होना, ठीक है। कांग्रेस का भी वोट शेयर बहुत बढ़ा, 11 पॉइंट्स बढ़ा है, 11%। देखो यहाँ पे बीजेपी का वोट शेयर 36.5 से 39.9 बढ़ा है, यानी ऑलमोस्ट तीन परसेंट, तीन साढ़े तीन परसेंट का, लेकिन कांग्रेस का 11% से बढ़ा है टू रजिस्टर 39.1%, यानी कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है दोनों को वोट शेयर में, लेकिन but its seat tally increased marginally by 6 to 37। पिछली बार कांग्रेस को पिछली इलेक्शन में 2019 की इलेक्शन में इनको 31 सीट्स थी, उनकी 6 सीटें बढ़ के ये 37 सीट पे सिमट के रह गए, यानी मेजॉरिटी नहीं ला पाए। और दूसरी बड़ी बात, बीजेपी का जो वोट शेयर का ग्रोथ है वो बाकी लोकल पार्टियों से आया है। कांग्रेस का भी जो वोट शेयर है वो बाकी की जो लोकल पार्टी से उनसे आया है। कांग्रेस को फायदा तब हो सकता था जब वो बीजेपी के वोट शेयर में सेंध लगाते और वहां से वोट अपने यहाँ खींचते, पर वो नहीं हो पाया हरियाणा में, इसलिए उनकी सीट्स नहीं बढ़ी। वोट परसेंटेज बहुत बड़ा है लेकिन सीट नहीं बढ़ी है, सीट ज़्यादा नहीं बढ़ी। द टू रीजनल पार्टीज, नहीं तो देखो ना यहाँ पे साढ़े तीन परसेंट में आठ सीटें बढ़ गई और यहाँ ग्यारह परसेंट बढ़ने के बाद भी सीट सिर्फ thirty one to thirty seven हुई। The two regional parties catering to influential Jat community, the Indian National Lok Dal and the Jananayak Janata Party JJP, did poorly as their combined vote share fell from 21% in 2019 to 7% in 2024, aiding the Congress. मतलब क्या है, वहां पे दो और पार्टीज है कहाँ पे, हरियाणा में। कौन सी? एक है national Lokdal, Indian National Lokdal यानी आईएनएलडी, और दूसरी है जननायक जनता पार्टी जेजेपी, दुष्यंत चौटाला वाली। तो ये जो पार्टीज है ये केटर करती है, केटर करती है मतलब ये सर्विसेज प्रोवाइड करती है, या मेजरली किन की पार्टी है, तो वहाँ पे इन्फ्लुएंशियल, हरियाणा में एक इन्फ्लुएंशियल गट है, उनका नाम है जाट। तो जाट कम्युनिटी वहाँ पे बहुत ज़्यादा नंबर्स में है। ऐसा कहा जा रहा है कि बीजेपी ने जो किलेबंदी की वो नॉन जाट जो सारे कम्युनिटीज थे उनको साथ में लाके की, वेयर एज कांग्रेस ये पूरी आ, आ, जो हुडा वहाँ पे आ, उनके मेन है वो जाट कम्युनिटी के एक बड़े लीडर है, तो उनका सपोर्ट से वहाँ पे खेल बनाने की कोशिश कर रही थी, पर ये नॉन जाट जो कम्युनिटीज़ का ग्रुप बना उससे बीजेपी को फ़ायदा हुआ, ये कहा जा रहा है। ठीक है, तो ये दो पार्टीज थी, इनको बहुत नुकसान हुआ क्योंकि सारा का सारा जाट कम्युनिटी का जो बैकिंग मिला वो किसको मिला, कांग्रेस को मिला। और इसकी वजह से और क्या हुआ, इसकी वजह से ये दोनों पार्टीज का वोट शेयर 21% से एकदम 7% पे आ गया। और ये जो उनके वोट शेयर में डिक्रीज हुआ वो मेजर 11% तो इनको गया और बचा हुआ साढ़े तीन परसेंट बीजेपी को गया, right. But the BJP's astute social engineering, astute मतलब डिटेल लेवल पे बारीक एकदम, उन्होंने जो सोशल इंजीनियरिंग की, सोशल इंजीनियरिंग की मतलब सारे जो वहाँ पे अलग अलग कम्युनिटीज़ हैं, है ना, अलग अलग जाति के लोगों को रिप्रेजेंटेशन दिया, अलग अलग जाति के लोगों से लीडर खड़े किए, किसको सीट दी किसको नहीं दी, ये सारी इसे कहते हैं सोशल इंजीनियरिंग, है ना। Gaining support from non Jat OBCs, right, non Jat OBCs इनको एक करने से बीजेपी को फायदा हुआ, ये कह रहे हैं यहाँ पे author. By propping up, propping up का मतलब होता है खड़े करना, ठीक है, नए नए सामने लाना, that is propping up. By propping up leaders from among them.
अब इनके वोट्स कैसे मिले? तो उनके बीच में से लीडर्स बीजेपी चुन के लाई और उनको खड़ा किया, इसलिए उसका फायदा बीजेपी को हुआ। Besides its strength in urban areas, urban area में तो वैसे भी बीजेपी स्ट्रांग है, कहा ही जाता है कि मेजरली ये शहरों की पार्टी है, शहरों में लोगों का सपोर्ट होता है, ये कहा जाता है। तो इनका जो स्ट्रेंथ है वो वैसे भी अर्बन एरियाज में होता है। हेल्प्ड इट सेल थ्रू, हाँ, तो एक तो इनको नॉन जाट ओबीसी इनका बैकिंग मिला, दूसरा अर्बन एरियाज में इनकी स्ट्रेंथ है, वहां से फायदा हुआ और इसकी वजह से वो सेल थ्रू हो पाए। सेल थ्रू मतलब नैया पार लगा देना, सेल थ्रू का मतलब होता है नैया पार लगाना। सेल का मतलब होता है समंदर से ट्रैवल करना, S A I L sail की बात कर रहे हैं हम लोग। S A I L sail का मतलब है समंदर से ट्रैवल करना, है ना। और सेल थ्रू ये फ्रेज है, मतलब नैया पार लगा देना, तूफान से नैया जब गुजर जाती है तो उसे कहते हैं sail through. In English it is called sail through, right. This is a remarkable achievement for the BJP which was saddled not just with anti incumbency. ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है कह रहे हैं बीजेपी के लिए, क्योंकि बीजेपी वाज सैडल्ड बाय, यानी बीजेपी पे बर्डन था। किस चीज का बर्डन था? पहले तो एंटी इनकम्बेंसी थी। एंटी इनकम्बेंसी ये क्या होता है? एंटी इनकम्बेंसी मतलब जब किसी एक पार्टी की सरकार होती है तो उस सरकार को इनकम्बेंट गवर्नमेंट कहते हैं, मतलब अभी की स्थिति में वो है, उसे कहते हैं इनकम्बेंट। तो जो इनकम्बेंट होता है उसके अगेंस्ट वैसे भी लोगों का रोष होता है जनरली, है ना। लोग चाहते हैं कि नहीं बदल के किसी और को दिया जाए चांस, ये जनरली थॉट प्रोसेस होता है लोगों का। तो इस चीज को कहते हैं एंटी इनकम्बेंसी, है ना, यानी जो सत्ता में है उनके अगेंस्ट एक रोष जनरली होता है, उसको बीट करना इज वेरी डिफिकल्ट। वो भी दो टाइम बीट करके अभी तीसरी बार आना इज मोर डिफिकल्ट। तो एंटी इनकम्बेंसी थी, बट और वो भी दस साल की एंटी इनकम्बेंसी थी, क्योंकि हरियाणा में बीजेपी की सरकार पिछले दस सालों से है, ठीक है, दो हज़ार चौदह से है। Also facing a resurgent Congress. दूसरा दूसरा बर्डन क्या था कि कांग्रेस एक नई ऊर्जा से अभी वापस आई है। रिसर्जेंट का मतलब नई ऊर्जा, है ना। उनको जो फायदा हुआ अभी दो हज़ार चौबीस में जो लोकसभा के इलेक्शंस हुए उसमें नाइन्टी नाइन सीट्स पे पहुंची कांग्रेस, यानी पैंतालीस सीट से नाइन्टी नाइन सीट्स, तो एकदम डबल का नंबर हो गया। तो इसलिए उनमें भी नई ऊर्जा थी, तो नई ऊर्जा वाली कांग्रेस से लड़ना वो एक दूसरा बर्डन था। That was projected to win more seats, और इसलिए आशा भी ये की जा रही थी कि कांग्रेस आराम से साठ पैंसठ सीट ले लेगी। While the farmer and wrestler red agitations help the Congress to do well in rural areas.
दो चीज़ें कांग्रेस के हेल्प के लिए भी आई। कौन सी दो चीज़ें? एक तो फार्मर का जो प्रोटेस्ट हुआ था। अब फार्मर के प्रोटेस्ट में ये कहा जा रहा है, ये बात बाद में आई कि फार्मर का जो प्रोटेस्ट है main, that was supported by the Jat community, more और less from Jat community, and that is why उसका बहुत बड़ा फायदा नहीं हुआ, क्योंकि नॉन नॉन जाट ओबीसी ने बीजेपी को सपोर्ट किया ऐसा। दूसरा, रेसलर लेड एजिटेशंस, रेसलर ने जो बृजभूषण शरण सिंह है उत्तर प्रदेश के, जो रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष थे, प्रेसिडेंट थे, उनके अगेंस्ट ये एलिगेशंस लगाए थे रेसलर्स ने कि उनका यौन शोषण हुआ है रेसलर्स का, है ना, फीमेल रेसलर्स का। और ये आपने सारी कहानी सुनी होगी। और इसीलिए अभी एक फीमेल रेसलर विनेश फोगाट वो कांग्रेस की तरफ से इलेक्शन में भी खड़ी हुई थी और जीत भी गई, राइट। तो वो भी एक एजिटेशन था। तो दो प्रोटेस्ट को से लड़ना था, और एक यानी फार्मर का प्रोटेस्ट एक चल रहा था, दूसरा रेसलर प्रोटेस्ट एक चल रहा था। तो that helped Congress in rural areas. तो रूरल एरियाज में कांग्रेस को इसका भी फायदा हुआ। It was not enough to break the BJP social coalition there और डेंट बीजेपीज अर्बन स्ट्रॉन्गहोल्ड्स। लेकिन ये दो चीज़ों से कांग्रेस को भले ही ग्रामीण इलाकों में, रूरल एरियाज में फायदा हुआ, पर इससे जो बीजेपी ने सोशल कोएलिशन का गणित बिठाया था उसको ब्रेक नहीं किया जा सका, ना ही वो किसी प्रकार की डेंट कर सका। डेंट करना मतलब चपकाना, है ना, सेंध लगाना किसी चीज़ में, कहाँ पे, अर्बन एरियाज में जो बीजेपी का स्ट्रॉन्ग होल्ड है उसमें। तो this is the first part of the editorial. अब चलेंगे सेकेंड पार्ट पे। तो the second part is here in front of you, just go through it quickly. चलो पढ़ लो इसको।
चलो डन, पढ़ लिया सेकेंड पार्ट। हाँ क्या दिया है फिर? The grand old party's bugbear. देखो क्या बोला यहाँ पे, the grand old party, grand old party बोले तो कौन? कांग्रेस। उसका बग बियर, बग बियर का मतलब क्या होता है? बग बियर मतलब आ, ऐसी चीज जो बहुत तकलीफ देती रहती है हमेशा, एक बड़ा सा इरिटेशन है ना, वो चीज़ आपके साथ है, आपको वो नहीं चाहिए, एक ऐसा संकट जो आपके साथ हमेशा से लगा हुआ है, that is called bugbear. कौन सा है? A divided party leadership. State level पे अभी बात हो रही है, स्टेट लेवल पे उनकी जो लीडरशिप थी वो डिवाइडेड थी। डिड नॉट हेल्प मैटर्स, उनको उससे बहुत नुकसान हुआ। The win also adds gloss to, gloss मतलब चमक, है ना, विन से क्या होता है, बीजेपी को एक ग्लॉस मिला। किसको? BJP central leadership that had taken some flak since party's underwhelming performance in 2024 general elections. 2024 के जो जनरल इलेक्शंस हुए थे जून में, उसमें बीजेपी का जो परफॉर्मेंस था वो उतना अच्छा नहीं था जितना वो एक्सपेक्ट कर रहे थे। 400 पार का नारा लगाया और 300 पे सिमट गए, तो तीन सौ भी नहीं, 300 के नीचे सिमट गए। तो इसलिए क्या हुआ, इसलिए उनकी जो सेंट्रल लीडरशिप थी, यानी सेंट्रल लेवल पे जो लीडर्स है, मोदी हो गए, यानी मोदी जी हो गए प्राइम मिनिस्टर, या फिर अमित शाह जी हो गए, तो ये जो सेंट्रल लीडरशिप है इनको फ्लैक सहना पड़ा था। फ्लैक मतलब इन पे दोष दिया था लोगों ने कि क्या यार काम नहीं कर रहे, उनकी पार्टी के लोग कह रहे होंगे। तो अभी उन पे एक चमक आई है, ऐसा ऑथर कह रहे हैं। ये ऑथर के व्यूज़ हैं, मेरे नहीं है, मैं जो बोल रहा हूँ ऑथर के व्यूज़ है। The Congress will have to go back to the drawing board. अभी देखो इस मीनिंग का, इस सेंटेंस का मीनिंग देखो, to go back to the drawing board, to go back to the drawing board ये फ्रेज है, इसका मतलब है वापस से जाके प्लानिंग शुरू करना, है ना, वापस जाके शुरुआत से प्लान करना, that is called to go back to the drawing board, ठीक है। तो Congress will have to the will have to go back to the drawing board, यानी वापस जाना पड़ेगा, फिर शुरू करना पड़ेगा। To rework its strategy of upending, upending का मतलब अभी बताया मैंने, पूरा ऊपर का नीचे कर देना, upending the BJP in the Hindi heartland. ये हिंदी हार्टलैंड मतलब वो एरिया है हमारे देश का जहाँ पे मोर और लेस हिंदी भाषा का प्रभुत्व है, यानी उत्तर प्रदेश हो गया, बिहार हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, झारखंड हो गया, हरियाणा हो गया, राजस्थान हो गया, ये जो स्टेट्स हैं इन्हें हिंदी हार्टलैंड कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे मोर और लेस हिंदी भाषा बोली जाती है। The results in Jammu and Kashmir J and K were two faced. Jammu Kashmir के जो रिजल्ट्स है वो टू फेस्ड थे। कैसे? The BJP increased its share by five points to forty five percent, है ना, यानी इन बीजेपी का जो वोट शेयर था वो पहले चालीस परसेंट था, पैंतालीस परसेंट हो गया। कहाँ पे? इन हिंदू मेजॉरिटी जम्मू। देखो जम्मू कश्मीर में ये समझना पड़ेगा कि दो पार्ट है, जम्मू है, जम्मू जो है वहाँ पे मेजॉरिटी हिंदूज की है, और आ, कश्मीर वैली है, कश्मीर वैली में मेजॉरिटी मुस्लिम्स की है। तो ऐसे वो दो, ऐसे वो स्टेट दो भागों में बटा हुआ है, है ना। तो जम्मू रीजन में हिंदू मेजॉरिटी है तो वहाँ पे बीजेपी के 40 परसेंट से 45 परसेंट वोट शेयर हो गया, हेल्पिंग इट विन 29 सीट्स। तो वहाँ पे बीजेपी ने 29 सीट्स जीती and retain its seat share in the region. The National Conference Congress led alliance, India bloc जिसे कहते हैं, उसमें दो पार्टियां थी साथ में अलायंस में लड़ रहे थे, एक नेशनल कॉन्फ्रेंस थी और दूसरी कांग्रेस थी। नेशनल कॉन्फ्रेंस यानी फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला की पार्टी, जिसमें ऐसा कहा जा रहा है कि उमर अब्दुल्ला शायद नए चीफ मिनिस्टर बने जम्मू कश्मीर में। क्यों? क्योंकि इनको they won in four seats.
reserve for scheduled tribes, तो इनको एडिशनल चार सीट्स भी मिली, सॉरी uh, इनको चार सीट्स मिली जो शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए, एसटी के लिए रिजर्व थी। इन दी कश्मीर वैली, जैसे मैंने कहा जम्मू अलग है, कश्मीर वैली अलग है। In the Kashmir valley the India bloc challenge the script from a decade ago by winning 41 out of the 47 seats. Kashmir valley में ये नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस का जो अलायंस था, इनको 41 सीट्स मिली आउट ऑफ 47। वो एक बड़ा नंबर है, 47 में से 41 मिली, और बाकी की जो छः सीट है मेरे हिसाब से वो इंडिपेंडेंट्स को मिली है। वहाँ पे बीजेपी कोई सीट नहीं जीत पाई कश्मीर वैली में। वहाँ पे मुस्लिम डोमिनेटेड रीजन है, Jammu dominated region is Hindu majority, वहाँ पे बीजेपी जीती। Kashmir valley is Muslim dominated region, वहाँ पे नेशनल कॉन्फ्रेंस और ये कांग्रेस का जो अलायंस है इंडिया ब्लॉक वो जीता है, ठीक है। वहाँ पे बाकी इंडिपेंडेंस की नहीं है, सॉरी, वहाँ पे तीन सीट्स और पीडीपी को मिली है। हाँ, एंड रिड्यूसिंग द पीडीपी, ये पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी है जो महबूबा महबूबा मुफ्ती की पार्टी है, तो वो तीन सीट पे सिमट के रह गई। The India bloc's ability to compete in Jammu and dominate in Kashmir was enough for it to win a decisive majority of 49 seats. तो तो टोटल इनको कितनी सीट्स मिली है? 49 सीट्स मिली। किसको? नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस मिला के। इसमें कांग्रेस की छः सीट्स है और बाकी की नेशनल कॉन्फ्रेंस की सीट्स है। A number that should have been higher if not rebel candidates winning in a few seats. जो बागी विधायक हो गए थे, ऐसे ऐसे जो कुछ लोग होते हैं ना जिनको पार्टी से टिकट नहीं मिला, वो अपक्ष या अपक्ष करके खड़े हो जाते हैं, है ना। और वो जब बिना इंडिपेंडेंस करके अपक्ष करके खड़े हो जाते हैं तो वो भी कभी कभी जीत के आ जाते हैं। तो ऐसे लोग जीतने की वजह से इनका नंबर कम हो गया, नहीं तो और भी बढ़ सकता था। This is what the author is saying. But the thing is कि दो रीजन्स है और दोनों रीजन में अलग अलग पार्टियां जीत के आई है, ठीक। चलो now go through the last part, छोटा सा पार्ट है, जल्दी पढ़ लो फट से।
ठीक है, डन। तो छोटा सा पार्ट था इसलिए will not waste much time. Pause करके पढ़ लेना अगर पढ़ना नहीं हुआ होगा तो, नहीं तो वीडियो वैसे बहुत लंबा हो रहा है। हाँ, क्या दिया है लास्ट पार्ट में? The BJP's strategy of isolating the mainstream polity in Kashmir and to use delimitation to manufacture a majority were not successful, as the electorate clearly favored the strongest opposition to it in the valley in particular. तो ऑथर का ये कहना है यहाँ पे कि बीजेपी ने कोशिश की थी कि कश्मीर की जो मेन पॉलिटी है उसको आइसोलेट करने का, यानी मेन पार्टीज जो है वहाँ की उसको आइसोलेट करने का, और बीजेपी बनाम कांग्रेस की लड़ाई हुई, इसका एक प्लान उन्होंने किया था, ऐसा ऑथर का कहना है। और डीलिमिटेशन करा के इस तरह से कोशिश की गई थी कि उनको मेजोरिटी मिले, पर यह सफल नहीं हुई। लोगों ने ऐसी पार्टी को चुना कि जो सबसे बड़ा अपोजिशन होगी उनके लिए, और पर्टिकुलरली वैली में, वैली बोले तो कश्मीर वैली में, ठीक है, कश्मीर में, जम्मू के रीजन में तो बीजेपी ने ऑलमोस्ट स्वीप किया था। Chief minister designate, chief minister designate का मतलब होता है ऐसे व्यक्ति जो चीफ मिनिस्टर होने वाले हैं। डेजिग्नेट जब लगता है चीफ मिनिस्टर के आगे, उसका मतलब होता है यह व्यक्ति चीफ मिनिस्टर होने वाला है। उमर अब्दुल्ला, ये नेशनल कॉन्फ्रेंस के लीडर है, will have his task cut out and will strive first to get statehood for Jammu and Kashmir. तो इनका पहला जो मुद्दा रहेगा चीफ मिनिस्टर बनने के बाद कि वापस से जम्मू कश्मीर को पूर्ण राज्य का दर्जा मिले। अभी फिलहाल वो यूनियन टेरिटरी है। An empowered government that has the acceptance of the people who participated in good numbers should help the prospects of peace in the conflict prone province. है ना, एक डेमोक्रेटिकली कराया गया इलेक्शन जो कि वहाँ पे होना बहुत मुश्किल हो गया था, ऐसे इलेक्शन में जब लोगों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया है, अपना आ, मत भी दिया है प्रॉपरली, तो उसका सम्मान करना चाहिए। The BJP led centre must heed mandate, must heed, heed का मतलब होता है ध्यान देना, हीड द मैंडेट, मैंडेट का मतलब आदेश, आदेश किसका है? लोगों का है, ठीक है, लोगों का ये आदेश है mandate, and allow the government to function and fulfil its promise. ठीक है, तो वहाँ की सरकार को काम करने देना चाहिए। मैंने अभी तक तो देखा नहीं है कि सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट्स को काम नहीं करने दे रही फिलहाल के कुछ सालों में, लेकिन हो सकता है या नहीं भी होगा, बोलते नहीं आता, देखेंगे आगे क्या होता है। ठीक है, तो ये था रिजल्ट्स के आए, रिजल्ट्स पे आया हुआ एक editorial. Now you have some questions based on this editorial. The first question is which of the following were the odds against the BJP in Haryana? Haryana में बीजेपी के अगेंस्ट कौन से ऑड्स थे जिनको पार करके उन्हें ज़्यादा सीट्स मिली है। दूसरा, what was the major reason for the loss of Congress in Haryana? Congress की जो हार हुई उसके कारण क्या है वो आपको बताना है। Which of the following word has nearly the same meaning to the word accrued? Accrued का मतलब क्या है वो बताना है, हमने पहले पार्ट में देखा था इसका मतलब।
Next question is what does the phrase in the bold in the given sentence means? Catering to. Catering to का मतलब क्या होता है ये आपको बताना है। और how many seats did the PDP win in Jammu and Kashmir elections? एक डायरेक्ट क्वेश्चन वाला आंसर है, पीडीपी ने टोटल कितनी सीट्स जीती है ये आपको बताना है। कल जो हमने एडिटोरियल लिया था उसके आंसर्स नीचे आपको मिल जाएंगे, इससे क्रॉस चेक कर लेना, देखना कि आपके कितने आंसर सही आए थे। और अंत में आपके लिए एक पैराजंबल लेके आया हूं जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है, ठीक है। कल का जो पैराजंबल था उसका आंसर आपको नीचे मिलेगा। C E A B D F is the sequence of yesterday's parajumble. तो आज का पैराजंबल आपके सामने है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो और इसका स्क्रीनशॉट ले लो पहले जल्दी से, ठीक है, डन। तो आज हम लोग फिर यहीं रुकेंगे। Thank you for staying so long, thank you very much.